हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है BIOWithACI YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, आप सभी लगातार ये प्रश्न और कमेंट कर रहे हैं कि यूपी गवर्नमेंट द्वारा छात्र छात्राओं के तकनीकी सशक्तिकरण हेतु उनके लिए टैबलेट और स्मार्टफोन जो वितरण योजना है उसके अंतर्गत किन छात्र छात्राओं को इस योजना का लाभ मिलेगा और इसके लिए क्या स्टूडेंट्स को कोई ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा या फिर जो महाविद्यालयों द्वारा कॉलेजों द्वारा फॉर्म दिया जा रहा है उसी फॉर्म को भरना पड़ेगा और किन किन बच्चों को इसका लाभ दिया जाएगा और सबसे पहले किन बच्चों को इसका लाभ दिया जाएगा और कब तक आप सभी को टैबलेट और स्मार्टफोन जो है वो वितरित किया जाएगा। तो स्टूडेंट, बहुत सारी आप सभी की जो कन्फ्यूजन्स हैं आज उन सारी कन्फ्यूजन्स को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई हुई। स्टूडेंट, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। अगर आप उत्तर प्रदेश राज्य के किसी भी कोर्स में पंजीकृत छात्र छात्राएं हैं, चाहे आप किसी भी यूजी या पीजी कोर्स में हों, चाहे आप किसी भी तकनीकी कोर्स में हों या फिर आप मेडिकल या पैरामेडिकल के छात्र छात्रा हों, आप सभी के लिए ये वीडियो है। इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। स्टूडेंट, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। किसी तरह का कोई भी क्वेश्चन हो तो इस वीडियो को पूरा देखने के आप सभी जरूर कमेंट करिएगा, मैं आप सभी के कमेंट पर रिप्लाई भी देने का प्रयास करूंगा। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा छात्र छात्राओं के तकनीकी सशक्तिकरण हेतु उनके लिए टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण योजना के अंतर्गत छात्र छात्राओं को टैबलेट और स्मार्टफोन दिया जाना है। तो स्टूडेंट, इस संबंध में उत्तर प्रदेश शासन द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य के जितने भी विश्वविद्यालय हैं, सभी विश्वविद्यालय के जो कुलसचिव होते हैं उनको यहाँ पर पत्र भी जारी कर दिया गया और इस पत्र में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश राज्य के जितने भी विश्वविद्यालय हैं, जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं, सभी के जो पंजीकृत छात्र छात्राएँ हैं, यानी यूजी पीजी के जितने भी पंजीकृत छात्र छात्राएँ हैं, जैसे कि B A, B S C, B com, M A, M S C, M com और साथ साथ और भी बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, I T I से लेकर पॉलिटेक्निक से लेकर मेडिकल और पैरामेडिकल के जितने भी कोर्सेज होते हैं, सभी कोर्सेज के बच्चों को इस योजना का लाभ दिया जाएगा। लगभग एक करोड़ बच्चों को टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण किया जाएगा। लेकिन स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप प्रश्न ये बनता है कि किन किन बच्चों को इसमें लाभ दिया जाएगा, क्या किसी बच्चे को नहीं भी दिया जाएगा। तो स्टूडेंट, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अभी ऐसी कोई भी प्रावधान नहीं है इस योजना में कि किसी बच्चे को छोड़ा जाएगा। सभी बच्चे इसके लिए पात्र हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी तक कोई भी ऐसा पात्र या अपात्र संबंधी कोई बात नहीं आई है, जैसे कि कोई न्यूनतम पासिंग मार्क या फिर केवल मेधावी बच्चों को दिया जाएगा, इस प्रकार की कोई भी लाइन यहाँ पर नहीं लिखी हुई है। पूरी तरह से उत्तर प्रदेश राज्य के जितने भी विद्यार्थी हैं उच्च शिक्षा के, सभी बच्चों को टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण योजना का लाभ दिया जाएगा। लेकिन स्टूडेंट्स, यहाँ पर सबसे बड़ी कंफ्यूजन जो आप सभी स्टूडेंट्स की है कि इसके लिए फॉर्म कहाँ से भरा जाएगा, क्या ऑनलाइन फॉर्म साइबर कैफे से भरना होगा या जो डिग्री कॉलेज या कॉलेजेस आपके हैं वहाँ से आप सभी को जो फॉर्म दिए जा रहे हैं या फिर दिए जाएंगे उन फॉर्म्स को लेकर भरना होगा। तो इसमें मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि किसी भी फॉर्म को भरने की कोई आवश्यकता अभी तक नहीं है। जी हाँ स्टूडेंट्स, विश्वविद्यालयों के पास आप सभी छात्र छात्राओं का जो डेटा है, आप सभी छात्र छात्राओं का जो डेटाबेस है वो उपलब्ध होता है, क्योंकि जब आप एडमिशन लेते हैं अपने कॉलेज में तो आप वहां पर कॉलेज का जो एडमिशन फॉर्म भरते हैं उसमें आप सभी का डेटा ऑलरेडी रहता है। तो यहाँ पर सरकार द्वारा ये बोला गया है कि जितने भी विश्वविद्यालय, जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं, वे सभी अपने बच्चों का जो बेसिक डेटा है उसको कलेक्ट करके रखे रहें और जैसे ही सरकार द्वारा पोर्टल खोला जाएगा तो इंस्टीट्यूशन जो है वो अपने जो डीएम है वहाँ के जिलाधिकारी, उन जिलाधिकारी के माध्यम से जो है बच्चों की जो डेटा फीडिंग है वो करवाई जाएगी शासन स्तर पर और उसके बाद जितने भी बच्चे हैं उनको जिला स्तर पर टैबलेट या स्मार्टफोन का वितरण किया जाएगा। यानी स्टूडेंट्स यहाँ पर बच्चों को क्या करना है, आप सभी को क्या करना है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा आप सभी को कुछ नहीं करना है, बस आप सभी लोग अपने विद्यालयों में, अपने इंस्टीट्यूशन में पढ़ाई कर रहे हैं, वहाँ पर आपने एडमिशन लिया हुआ है तो आपका डेटाबेस आपके कॉलेजों में ऑलरेडी उपलब्ध है और जो भी काम करना है वो शासन को करना है, कॉलेज को करना है, डीएम स्तर पर होगा। छात्र छात्राओं को कोई भी आवेदन नहीं करना है क्योंकि एक योजना है और योजना में कोई आवेदन या इस प्रकार से कोई शुल्क नहीं लिया जाता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ये भी कमेंट करते हैं कि बहुत सारे महाविद्यालय और डिग्री कॉलेज द्वारा शुल्क भी लिया जा रहा है, फॉर्म को देते समय उनसे सौ रुपये या पचास रुपये शुल्क भी लिए जा रहे हैं। तो स्टूडेंट ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, बहुत सारे ऐसे भी डिग्री कॉलेज हैं जहाँ पर कोई शुल्क नहीं लिया गया है। हालांकि यहाँ पर यह भी बोला गया है कि जिन कॉलेजेस के बाद बच्चों का कोई डेटाबेस नहीं है या बच्चों के डेटाबेस में कमी है तो वो एक फार्मेट में, जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, ये फार्मेट है और इस फार्मेट में बच्चों से सूचनाएँ लेनी है। इसीलिए बहुत सारे कॉलेजों द्वारा जो है फॉर्म को बनाकर बच्चों को बांटा गया है और बच्चों को उस फॉर्म को भर के अपने कॉलेज में जमा करना है। स्टूडेंट्स यहाँ पर यदि आपके भी कॉलेज में फॉर्म आपको मिला हुआ है तो उसमें आपको कौन-कौन सी सूचनाएं देनी है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। सबसे पहले तो student name, gender, father name, mother name, date of birth, आपका Aadhaar number, mobile number, email ID, आपका अस्थायी पता पिन कोड सहित, उसके बाद आपकी यूनिवर्सिटी का नाम, आपके कॉलेज का नाम, आपके कॉलेज का कोड और उसके बाद आपका स्टूडेंट इनरोलमेंट नंबर जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिससे ये कंफर्म होगा कि आप सभी किसी न किसी कोर्स में पंजीकृत हैं। उसके बाद आप किस कोर्स में पढ़ाई कर रहे हैं, हायर एजुकेशन में हैं, पॉलिटेक्निक में हैं, आईटीआई में, इंजीनियरिंग में हैं, मेडिकल में हैं, पैरामेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं या आप कौशल विकास से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं। इसके अलावा आपके कोर्स का लेवल क्या है, यानी आप डिप्लोमा कर रहे हो या फिर ग्रेजुएशन कर रहे हो या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या फिर आप डॉक्टरेट कर रहे हैं, और साथ साथ किस कोर्स में आपने इनरोल। स्पष्ट रूप से देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर लिखा हुआ है BSc, BCom, BA, MSc, MCom, MA, BTech, MTech, BBA, MBA, MBBS, MD, सारे कोर्सेज स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं। इन सभी बच्चों को यहाँ पर स्मार्टफोन टैबलेट वितरण का लाभ दिया जाएगा। करंटली आप कोर्स के किस ईयर में हैं, फर्स्ट ईयर में हैं या सेकंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में हैं, और साथ साथ आपके विषय क्या हैं ये भी आपको उस फॉर्म में उल्लेखित करना पड़ेगा, डिस्क्राइब करना होगा, लिखना होगा। उसके बाद आप उस फॉर्म को अपने कॉलेज में ही जमा कर देंगे। साथ स्टूडेंट्स आप सभी ये भी लगातार पूछते रहते हैं कि क्या कोई ऑनलाइन तरीके से ऑनलाइन फॉर्म भी भरना होगा साइबर कैफे से। तो स्टूडेंट्स अभी ऐसी कोई भी नियमावली नहीं है, अभी ऐसा कहीं पर भी कोई गाइडलाइन नहीं है कि किसी भी स्टूडेंट्स को स्वयं से कोई ऑनलाइन फॉर्म भरना है किसी भी साइबर कैफे से या ऑनलाइन पोर्टल से। जो भी काम है वो शासन स्तर पर किया जाएगा। आप सभी छात्र छात्राओं को कोई भी काम नहीं करना है, केवल आपको अपने कॉलेज में एडमिशन लेके पढ़ाई करनी है। और यदि आपके कॉलेज द्वारा ऐसा कोई फॉर्म बना के आपको दिया गया है तो उस फॉर्म को भर के आपको अपने कॉलेज में जमा कर देना है। तो स्टूडेंट्स अब आप सभी लगातार ये भी पूछते रहते हैं कि किन को सबसे पहले लाभ दिया जाएगा, क्या सारे बच्चों को मिलेगा। तो बिल्कुल स्टूडेंट्स उत्तर प्रदेश राज्य के लगभग एक करोड़ बच्चे हैं और सभी एक करोड़ बच्चे जो उच्च शिक्षा से संबंधित, तकनीकी कोर्स से संबंधित, उन सभी बच्चों को यहाँ पर मुख्यमंत्री द्वारा, उत्तर प्रदेश शासन द्वारा टैबलेट का वितरण किया जाएगा और कुछ बच्चों को यहाँ पर स्मार्टफोन का भी वितरण किया जाएगा। और उसके अलावा जो स्वास्थ्य सेवा से जुड़े हुए कार्यकर्ता होते हैं, मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए जो है, उनके लिए भी yojna है और उनको जो है स्मार्टफोन दिया जाएगा। लेकिन ज़्यादातर छात्र छात्राओं को जो है वो टैबलेट ही दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर किसी भी छात्र छात्रा को कोई भी laptop नहीं दिया जाएगा। laptop देने की बात कहीं पर भी नहीं की गई है। तो स्टूडेंट्स, आगे मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पर सबसे पहले किसको लाभ दिया जाएगा और कब तक आप सभी का टैबलेट वितरण होने लगेगा। तो टैबलेट वितरण जो है वो इसी माह में यानी नवंबर माह में ही शुरू हो जाएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, इसी माह के अंत तक आप सभी को टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण होने लगेगा। काफ़ी तेज़ी से काम हो रहा है शासन स्तर पर, पूरा डेटाबेस बच्चों का इकट्ठा कर लिया गया है और उसको जो है डीएम स्तर पर जो है उसको वेरीफाई करने के बाद उसको भेज दिया जाएगा शासन स्तर पर और वहाँ से फिर जो है टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण होने लगेगा। लेकिन स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक जो बहुत प्रमुख बात है कि सबसे पहले यहाँ पर सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के जो बच्चे हैं विश्वविद्यालय के, उनको टैबलेट दिया जाएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर फर्स्ट ईयर के जो बच्चे हैं उनको टैबलेट बाद में दिया जाएगा। इस संबंध में भी यहाँ पर मीडिया में खबर आ चुकी है, मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने ई न्यूज़पेपर की वेबसाइट को खोल दिया और यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश शासन द्वारा युवाओं को तकनीकी रूप से सशक्त बनाने के लिए जो प्रयास किया जा रहा है उसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश के करीब एक करोड़ युवाओं को मुफ्त में टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण किया जाएगा। और इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है कि पहले चरण में विश्वविद्यालयों के स्नातक द्वितीय, तृतीय और परास्नातक के द्वितीय वर्ष के जो छात्र छात्राएं हैं उनको टैबलेट और स्मार्टफोन दिया जाएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो पहला चरण जो इसी माह में चालू होगा नवंबर में, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के बच्चों को सबसे पहले टैबलेट और स्मार्टफोन दिया जाएगा। और यहाँ पर आगे लिखा हुआ है कि स्नातक और परास्नातक प्रथम वर्ष के छात्र छात्राओं का डेटाबेस होने के बाद विश्वविद्यालय जब सूचना भेजेंगे उसके बाद फिर फर्स्ट ईयर के बच्चों को भी टैबलेट और स्मार्टफोन दिया जाएगा। यानी पहले चरण में जो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के बच्चे हैं उनको यहाँ पर इसी माह से टैबलेट और स्मार्टफोन मिलना चालू हो जाएगा। चाहे आप किसी भी कोर्स में हो, B A, B S C, B com के साथ साथ किसी भी टेक्निकल कोर्स में हो, मेडिकल कोर्स में हो, पैरामेडिकल कोर्स में हो, पॉलिटेक्निक में हो, जो भी second year, second semester, third semester, ये सब जो बच्चे होते हैं उनको मिलेगा। लेकिन जो फर्स्ट सेमेस्टर और फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनको आगे दूसरे चरण में laptop और टैबलेट के संबंधित वितरण किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स, अब आपको सारी बातें समझ में आ चुकी होंगी। इस संबंध में अभी भी आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप जरूर मुझे कमेंट करिए, मैं आप सभी के कमेंट पर रिप्लाई देने का प्रयास करूँगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू.